चलो जैकी जाओ। ये हमारी नागिनी की ना आखिरी निशानी है। Three to one. अच्छा यार इसका क्या सीन चल रहा है? थर्टी सेवन पॉइंट फोर, इसको थर्टी सेवन पॉइंट सेवन होना चाहिए, कम क्यों है? अच्छा बल्ब चल रहे हैं, बल्ब्स are पानी ख़त्म हुआ है और इसी वजह से ह्यूमिडिटी इतनी लो आ रही है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। इसको खोलें और इसको रखते हैं हम। ओ तातू नहीं, आपने हर चीज़ को टेस्टिंग टेस्टिंग करनी होती है बोबो ने। चलो चलो इसको हम इधर रख देते हैं और अब गाइस हमारे हैचरी की ह्यूमिडिटी मेंटेन हो जाएगी। कहाँ हो गया है ये? भाईजान हमारा नायाब है। अच्छा आंडू आंडू को भी थोड़ा सा मैं ऐसे मूव कर देता हूँ और ये ठीक खड़े हैं यार, अंडे हमारे सारे फिट हैं। चलो जी, अस्सलाम वालेकुम guys and welcome to the vlog. और उम्मीद करता हूँ कि आप सब बेहतरीन होंगे। आओ भी ट्रे जी, आप ज़रा नीचे आओ ना ज़रा, आपसे आज मुझे है काम। और ये गंदी हुई यार बहुत ज़्यादा। अच्छा ये स्नेक स्किन भी इधर ही पड़ी है यार, इसको ना मैं गाइस कहीं ना कहीं ना संभाल के रखता हूँ। ये हमारी नागिनी की ना आखिरी निशानी है और मैं नहीं चाहता कि ये गायब हो जाए। हैं साशु, हैं खाना नहीं है इसको, सिर्फ सूंघ सूंघ करना है। चाचू को भी याद आ रही हमारी नागिनी। चलो अभी नागिनी की स्किन, आप इधर ज़रा रेस्ट करो। अच्छा अच्छा भाई आप ज़रा इधर ठहरो। अच्छा आप सब सोच रहे होंगे कि मैंने ये ट्रे क्यों साफ किया है। रीज़न is कि हमने आज कुछ इधर लेके आना है, वो एंड में बताऊंगा, अभी नहीं बता सकता वरना आप पूरा Vlog देखते नहीं हो। गंदे बच्चे, दाजे को ज़रा बंद करें। हाँ भी पैम्पी चैम्पी, मुझे काफ़ी सारे लोग कह रहे थे आपको इनका नाम नहीं याद रहता। भाई ये नाम याद है मुझे, इनका पता है, पैम्पी चैम्पी इनका नाम रखा, हमारे सब्सक्राइबर्स ने रखा है यार। पैम्पी चैम्पी जो है ना गाइस हमारे ना, मुझे नहीं लगता ब्रीड करने के मूड के अंदर है। हालांकि सीजन फुल बेटा फुल पीक पे है, लेकिन यार कोई असर नहीं हो रहा। और अभी मैं दोबारा देखता हूँ, फिर तो बाहर ही रही होती अगर इसने अंडे शंडे। हाँ बाहर नहीं आना गंदी बच्ची, दिए होते तो यार आ जाती, लेकिन भाई यार खुशी ना किया करना यार, तू मुझे डराती गंदी बच्ची। अच्छा इसको बंद करें। पैम्पी चैम्पी तो होगी हमारी यार। और हमारी ये जो है ना दूसरी गोल्डियन फिंचेस यार, और गोल्डियन कह रहा हूँ सिंपल फिंचेस जो है जिनको हमने एज फॉस्टर पेरेंट्स यूज करना है अपनी गोल्डियन मतलब पैम्पी चैम्पी के बेबीज के लिए ना, वो ट्वीटी है। और ट्वीटी और स्वीटी है, ट्वीटी स्वीटी कैसी हो, फिट हो, कहा हुआ तुमने को यार। इनका भी केज मुझे लगता है इनका जो है ना ब्रीडिंग बॉक्स वो एम्प्टी है, ऊपर ही बैठी रहती है। और ये देख रहे हो इसके ऊपर ही सारी इन्होंने बीठें इकट्ठी की हुई हैं। तो यार आ, चिड़ियों की ब्रीड करवाना ना मुझे नहीं समझ आ रहा। तोतों का तो बहुत सिंपल होता है, आप एक लोटकी लगा दो, कुज्जी लगा दो या ब्रीडिंग बॉक्स लगवा दो, फटाफट ब्रीड कर देते हैं। लेकिन यार ये चिड़ियों का कुछ नहीं पता चल रहा। तो अगर मेरे फॉलोअर्स में से कोई भी प्रो फिंच पालन को जानता है तो मुझे कमेंट्स में लाजमी पूरा एक ऐसे लिख के देना कि किस तरह हम यार अपनी पैम्पी चैम्पी की ब्रीड करवा सकते हैं और छोटी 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 पापा ले सकते हैं। हाँ गुगू बच्चा।
और गाइज मैंने आपको एक और अपडेट भी देनी थी। आपको याद होगा कि हमने गुपनेरे के अंदर ना आधी रात वेले इस वाले कबूतर को, इस एलियन कबूतर को हमने पकड़ा था। और गुड न्यूज़ ये है कि एवर सिंस ये हमारे पास आया है इसने शूट्स निकालना शुरू कर दिए हैं। ये देख रहे हो शूट्स निकल रही हैं। साशु ये देखो कच्चे कच्चे उसके पुलू पुलू निकल रहे हैं। तू थी वो देखो कुकू बच्चा, हाँ ये देखो गाइस छोटे छोटे शूट्स निकल रहे हैं, मतलब इसके पर आ रहे हैं। I don't know क्या रीजन था कि इसके पर इतने उखड़े हुए थे, शायद ये अपने एग्जिस्टिंग फ्लॉक के अंदर फिर रहा था और क्या हुआ कि उन्होंने इसके पर नोचना शुरू कर दिया और जैसे ही इसको सिक्लूजन मिली है, एक सेपरेट क्वार्टर मिला है, तो इसके पर आना शुरू हो गए हैं। तो इसका मतलब है कि इसको तोतू वाली बीमारी नहीं है, आ, ये कैनिबलिज्म का शदीद शिकार बना है। तो यार इसको हम दोबारा इधर रख देते हैं। चलो जी बाबा गुड बच्चा, डरता बहुत ज़्यादा यार, बहुत ज़्यादा डरता है मुझसे। अच्छा अच्छा बच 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 चलो। और यार मुझे अब एक नई टेंशन पड़ गई है। कल के ब्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था कि बल्कि हम गए हुए थे ऑस्ट्रिच का बेबी बुक करवाने और बुक हमने करवा ली। अब मसला पता है क्या बन रहा है, मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं उसको रखूंगा कहाँ। अब मेरे पास ना अभी फिलहाल ये वाला रूम है, तो हम ऐसा करते हैं यार इस वाले रूम के अंदर रखेंगे उसको। केज में तो डाल नहीं सकते, काफ़ी बड़ा होगा तो यार वो केज में तो रह नहीं सकता। तो ऐसे है कि पूरे रूम के अंदर ना खुला ही फिरता रहेगा आराम से ना, खुला माहौल, मिठाई चौल, उस्ताद जी फिट रहेगा। तो क्या कहते हो यार, उसको शुरू के दिनों में ना हम अपने रूम में ही रखेंगे, उसके बाद फिर उसको छत पे ले जाएंगे और फिर जब वो मेरे ही जितना हो जाएगा ना या मेरे से बड़ा हो जाएगा फिर हम उसको जुबैर भाई के फार्म पे ले जाएंगे, उधर काफ़ी ज़्यादा मिट्टी है तो खुश रहेगा। क्या कहते हो? आज जी मेले पाले पाले नेबले। साशु नहीं ना, ये टोमेटो उसके हैं यार, तू हर चीज़ पे हल्ला बोल देती है यार बेबी, उसको देने ना। अच्छा अच्छा बच बच बच। ओ भाई क्या हो गया है उधर? भाईजान हमारा वो जो है चिंटू है वो पागल हुआ हुआ है, इधर हमारे नेवले पागल हो गए। ये ले ये ले, ये अरे बेटा देने तो दिया कर, ये ले ये ले ये ले ये ले ये ले फ्लूटी टूटी, आ जाओ आ जाओ, चलो ये खा लो। यार भाईजान मैं कहता हूँ सबसे ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव जानवर ना मेरे मेरे नेवले हैं। कार्निवर्स में अगर आपने रखने हैं ना कोई भी कॉस्ट इफेक्टिव जानवर यार, या तो कुत्ते रख लो या फिर नेवले रख लो। उस्ताद जी आ, लकड़ पत्थर सब हजम है इनको <laughs> कोई खर्चा नहीं होता। लेकिन यार इनको मैं मीट भी देता हूँ क्योंकि मीट इनकी डाइट का ना बहुत एसेंशियल पार्ट है, लेकिन फ्रूट्स भी देने चाहिए जैसे कि मैं इनको दे रहा हूँ। अच्छा जी आपने खा लिया अपना? भाई ने एक खा लिया, अब दूसरा मांग। अच्छा भाई तू भी ले ले, तू भी ले ले, ये ले खा ले खा ले खा ले, ये भी खा ले। वो छोड़ दिया, इसके ऊपर आ रही है। काम चेक करो हमारी फ्लूटी के, चपचे शैतान हमारी फ्लूटी है। और फ्लूटी की यार सेहत देख रहे हो कितनी मोटी हो गई है। यही रीज़न था कि मैंने फ्लूटी को ना टूटी से अलहदा किया था, क्योंकि टूटी जो है ना डोमिनेंट है, मेल है, वो इसके इसको ना खाने पीने नहीं देगा। और जब से मैंने इसको अलहदा किया फ्रूटी की सेहत भी ज़्यादा हो रही है, मोटी भी हो रही है और उसका मुकाबला भी कर सकती है। तो अब जब इनको वाइल्ड में छोड़ूंगा ना तो मुझे ये टेंशन नहीं होगी कि यार फ्रूटी जो है ना वो माल नॉरिशमेंट से मर सकती है। चलो जी इसको डालें अंदर, मम्मम डालें, ओ सॉरी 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 सॉरी, और डालें छुटी बब्बो फीडू। और गाइस अब चलते हैं छत के ऊपर और मैं आपको छत भी दिखाता हूँ जिसका हमें बहुत ज़्यादा इंतज़ार था। मैंने आपको इंतज़ार कराया कल के ब्लॉग में मैंने आपको छत बिल्कुल भी नहीं दिखाई, तो अभी दिखाता हूँ। तो सौज जी बिल्कुल चेंज हो गई है। तो अब चलते छत पे और प्लीटी पेट को नीचे लेके आते हैं।
गाइस अब मैं आपको दिखाने लगा हूँ हमारी छत का आ, बिल्कुल change change look. Three two one check करो उस्ताद जी, कैसा लाइट लाइट छत होवे। आ, आगे नहीं मुझे आता, खैर ये गाना इतना ही आता मुझे। बहरहाल यार बहुत प्यारी लग रही है, हर तरफ से मैंने वाइट करी सवाए उस वाले केज के गाइस। उसके अंदर ना क्योंकि मोनिका बंद है और pets भी होते हैं और तो उनके पंजे और पानी एंड ऑल that लग सकता है, तो यहाँ पे डिस्टेम्पर करवाएंगे जिसका ना जिसके ऊपर पानी का कोई असर ना हो। बहरहाल यार चेक this look, कितनी प्यारी लग रही है, हैं उठ के आ रहे हैं ना परिंदे। और हाँ एक चीज़ तो भूल गया आप आपको बताना, आपको याद होगा पिछले दिनों बहुत बारिशें हुई थी, तो बारिशों के चक्कर में ना हमारे अंदर मास्टर केज का पेंट सारा ख़राब हो गया था। तो मैंने कहा यार चलो छत को करा रहे हैं पेंट, तो यार अपने मास्टर केज को भी करा, तो इसके अंदर भी बिल्कुल आ, न्यू पेंट करवाया है, कितना प्यारा लग रहा है। अभी थोड़ा गंदा है, इसको थोड़ा साफ साफ कर लेंगे ना तो फिर जैंगो हो जाएगा। बहरहाल यार it's looking really aesthetically pleasing, very good, very nice. How do you like it, how do you like it? He likes it very much, very very much, so much मगरमच्छ। ओए आगे जी आगे, ओ आगे मेरे बच्चे, और मेरी छोनी बांदरी, मेरी लिटिल बांदरो। ओ, यार एक तो नहीं कुंडी खराब हो गई है। अच्छा यार गाइस मैंने आपको ना एक बात बतानी थी, आ, कभी भी आप आ, pets रखते हो कुछ रखते हो ना, लकड़ी का काम ना करवाना। आ, जो हमारे पक्के फॉलोअर उनको पता होगा कि हमने ये केल की लकड़ी से बनवाया था, जो सबसे महंगा वुड होता है इसके अंदर, प्रोसेस्ड वुड के अंदर सबसे महंगा होता है। और ये देखो एक्सटर्नल फोर्सेस के ऊपर एक्सपोज होने की वजह से इसकी हालत क्या हुई है। तो यार ये खर्चा ज़्यादा कर लिया करो, लोहे का करवा लिया करो, वो बेटर है compare to a wooden cage, ठीक है। अच्छा जी दे रहा हूँ दे रहा हूँ दे रहा हूँ, आओ ज़रा, ये लो ये लो, ये लो, भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ, चलो गुड बच्चा। अच्छा कबूतरों को खोलने से पहले आपके लिए एक सैड न्यूज़ है, लेकिन इनको खोल देता हूँ फिर आपको समझ आ जाएगी। आ जाओ जी बाहर, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। गाइस सैड न्यूज़ ये है कि आप ये देख रहे हो ये वाला कबूतर, ये हमारा टुकड़ी वाला कबूतर है और इसके साथ एक फीमेल होती थी जो कि ब्राउन कलर की होती थी। आ, कल आप परसों वाले Vlog में आपको याद होगा कि ये केज आगे की तरफ पड़ा हुआ था, थोड़ा सा स्लैंटेड था। तो आ, मैं घर था नहीं, मैं कल मंडी में था। तो जब सेटिंग हुई है ना सारी छत की मेरे पीछे से, आ, तो मिस्त्री भाई और मजदूर भाई, उनकी कोई गलती नहीं है, उन्होंने जब पीछे किया ना तो वो कबूतरी बाहर निकली और उसके पर नहीं कटे हुए थे, तो वो भाई शूटो शूट उड़ गई। अब पीछे छोड़ गई अपने मियाँ को, और मियाँ जी इधर बैठे हुए हैं अंडों की रखवाली कर रहे हैं, which is very sad यार। तो अब मुझे नहीं पता क्या ये मैनेज कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, लेकिन उम्मीद तो ये है कि हो जाएगा। Single parenting does work some time, लेकिन यार रियली सैड। साचू ये क्या काम किया तुमने, हैं?
ये देखो पोटी कर दी तुमने ऊपर, है सारी छत साफ है, ऊपर तुमने पोटी कर दी है। गंदे बच्चे, कोई हाल नहीं साचू है। ये को पोटी करने की जगह है, है? कह रही हाँ भाई ये पोटी करने की जगह है, आओ। अच्छा यार एक और चीज़ भी मैंने आपसे शेयर करनी थी, मैं आपको दिखाता हूँ। हमारे रोज और रॉय के कान देखो कैसे फिट होते जा रहे हैं, वाइटनेस खत्म हो रही है। और यार वो बहुत अच्छे हमारे फॉलोअर हैं, उन्होंने सजेस्ट किया, मुझे नाम नहीं याद लेकिन उनको पता चल जाएगा, वो Vlog देख रहे हैं कि भाईजान वाकई आप अगर इनको आ, साफ वुडन सरफेस के ऊपर रखोगे ना अपने अंगोरा रैबिट्स को, तो उनमें ये डर्माटाइटिस का, स्केबीज का इशू आना बंद हो जाएगा। तो यार मिट्टी से दूर रखना, जब भी लेके आओ अंगोरा रैबिट्स मिट्टी में नहीं रखना उनको, जिस तरह मैंने रखे हुए थे। देसी रैबिट्स के लिए ठीक है मिट्टी, लेकिन इनके लिए यार खतरनाक है। थोड़ा गोरा स्टाइल रैबिट है ना हमारे, तो ये अभी हमारी रोज़ पे थोड़ा सा है इफेक्ट, लेकिन आ, हमारे रॉय के कान बिल्कुल क्लियर हो गए हैं। ए रॉय कैसे हो, कैसे मेरा रॉय, रॉय बेबी, प्यारा रॉय बेबी, गुगु बच्चा। आजा जैकी, इधर आओ, इधर आओ, आजा मेरा बच्चा आजा। ओ गुंडा जना होते तो आज जी कोई इज्जत ही नहीं मेरी है, आ नहीं रहा मेरे पास। भाईजान तेरा मैंने बंदोबस्त कर दिया। गाइस आज जो है ना हम जैकी को ऑफिशियली नीचे लेके जाने लगे हैं, क्योंकि जैकी हमेशा से नीचे जाना चाहता था, उसको पिजन स्कूल बिल्कुल नहीं पसंद आया। तो यार अब ऐसा करते हैं, इसको इधर से पिक करते हैं और नीचे लेके जाते हैं। उससे पहले हमको अपने सारे बूतू बूतू को बंद करना पड़ेगा। वेयर is मौला बख्श? हाँ साशु के पीछे बैठा है मौला बख्श हमारा। हाँ मौला बख्श, मौला बख्श, मौला बख्श, मौला बख्श, ये रहा भाई मौला बख्श, आ जाओ मौला बख्श। चलो जी चलो अंदर चलो, शाबाश। वेरी यार कितनी प्यारी लग रही है मेरी छत। कमेंट से बताना आपको हमारी छत की न्यू लुक कैसी लग रही है। चलो जी चलो चलो जी, हैरी पॉटर आप भी चलो अंदर, चलो चलो। Good Harry Potter, no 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 no, अंदर चलो, अंदर अंदर, चलो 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 चलो। ओ नहीं बेटा उधर, ओ इसके पर आ गए पूरे पूरे। कैसी बच्ची है यार ये, गंदी बच्ची है ये तो। अच्छा यार अंदर चलना, अंदर जा तू भाई, उसके पीछे पीछे आ गया। चल चल शाबाश, भाग जा। ओ देखो भाई मिस कैपाचीनो इधर बैठी है। मिस कैपाचीनो आपके लिए तो न्यू मेल ले आया हूँ मैं, बहुत प्याला प्याला मेलू मेलू लाया हूँ। अच्छा नहीं नहीं अच्छा अच्छा sorry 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 sorry, आ जाओ बच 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 मेरा बच्चा, बच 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 बच। अरे भाई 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 गुस्सा नहीं करते ना, गुस्सा नहीं करते। चलो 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 जी शाबाश, चलो चलो मिस कैपाचीनो, ओके जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, समझ आ गई समझ आ गई, आ जाओ आ जाओ, इधर आओ भाई, आप हमारे शोल्डू शोल्डू पे बैठो, फिर हम आपको लेके चलते हैं नीचे नीचे। चलो ठीक है ठीक है ठीक है मेरा बच्चा, हाँ चलो आ जाओ साशा, आ जाओ बच्चा, चलो नीचे चले, आ जाओ चलो। ओ साशा का दिल नहीं कर, चलो नीचे नीचे, चलो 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 जी चलो guys let us go down. आ आ जाओ भाई जैकी, आ जाओ आ जाओ। और गाइस अब तो हमारी आ, जैक की फेवरेट रेड हैचरी भी इधर है, तो अभी देखते हैं जैकी क्या अपनी रेड हैचरी को पहचानता है कि नहीं पहचानता। साशु बाहर चलो, आपका मूड नहीं अच्छा लग रहा, बाहर ये बॉल नहीं है, चलो बाहर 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 चलो चलो, सिट सिट, गंदा बच्चा। चलो जैकी गो।
ओ नहीं साशा, नो बैठ बोपो, चलो बाहर बाहर चलो। जैकी को आया है ना, जैकी इधर आया, जैकी चला साशा बाहर चलो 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 जैकी चलो। बैठ गया भाई, इसको याद है अपनी रेड हैचरी है। मेरा बच्चा मेरा बच्चा मेरा बच्चा। अच्छा तेरा घर तैयार किया हुआ मैंने, आजा घर जाना है, घर जाना, हाँ जाना भाई जाना। बहुत खुश है आज यार, देखो कितना खुश हो रहा है। कहता यार thank you मूसा भाई, आप मुझे नीचे ले आओ, वरना मैंने तो ना अपनी कलाई पे दंदियाँ काट के मर जाना था और सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देनी थी। हैं ऐसी है ऐसी है, हाँ भाई ऐसी है, चलो आ जाओ आ जाओ। <laughs> ओए ना कर साशा, नो बेटा, no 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 no. आज जैकी इधर बैठो, चलो मेरा बच्चा कुकू बच्चा आ। अब कह रही है मुझे भी इस तरह घर बनाओ, तू इतनी बड़ी है तो इसमें कैसे पूरी आएगी? हैं आएगी पूरी कि नहीं है? कहती मैं आ जाऊंगी पूरी, कैसे आएगी यार? गाइस इसको कमेंट्स में बताओ साशा को कि भाई तू इतने बड़े केज में नहीं पूरी आ सकती है। जैकी हाँ भाई जैकी, चलो जैकी अब खुश हो आप? ओके बाद में खोल देता हूँ आपको भी, अभी इधर बंद रहो क्योंकि साशा भी खुली हुई ना, हमें खेल खेल के अंदर आपके साथ बेड़ा कर देगी आपका। चलो जी साशा। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का Vlog अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर लाजमी करिएगा। अगर ज्यादा पसंद आ जाए तो जनाब सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं कहते नेक्स्ट Vlog के साथ, तब तक के लिए हमको दे इजाजत। अल्लाह हाफिज़।